हाय एवरीवन, सभी प्यारे प्यारे व्यूअर्स का वार्म वेलकम करता हूँ Yet Your English Tutor पे। आज The Hindu का ये स्पेशल आर्टिकल पढ़ने वाले हैं, Challenging Dogma इसका टाइटल है। ये आर्टिकल लिखा हुआ है हमारी गलियों में स्ट्रे डॉग्स की संख्या के बढ़ने पे। कैसे गली में कुत्तों की संख्या बढ़ती जा रही है और सरकार जो है ना कोई अच्छी पॉलिसी ला नहीं पाई जिससे कुत्तों की संख्या को कंट्रोल किया जा सके। और ये वही डॉग्स हैं किसी को काट भी लेते हैं और रेबीज़ का इन्फेक्शन भी आगे फैलाते हैं। चलिए शुरू करते हैं इस आर्टिकल को अपने क्विज के साथ में। आर्टिकल पढ़ते हुए सिर्फ ट्रांसलेशन में खो मत जाना, साथ में ग्रामर के, वोकैब और कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चंस भी आपको सॉल्व करने हैं। सब क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस क्लास के लास्ट में करवाऊंगा। आइए क्लास को शुरू करते हैं। चलिए, कुछ बच्चे सोच रहे होंगे ये आर्टिकल आज तो पब्लिश हुआ ही नहीं The Hindu में। जी, ये आर्टिकल पब्लिश हुआ था 8 मार्च को। बहुत प्यारा आर्टिकल था, हमने मिस कर दिया था। और आज जो पब्लिश हुए हैं दोनों ही आर्टिकल इररेलेवेंट से हैं अपने कंटेंट में, तो उनको छोड़ करके इस आर्टिकल को उठा रहे हैं जो ज़्यादा रेलेवेंट है, ज़्यादा बेनिफिशियल है। कह रहे जी Challenging Dogma. अब ये डॉगमा क्या होता है? देखिए, डॉगमा का मतलब होता है सिद्धांत, डॉक्ट्रिन, प्रिंसिपल, परसेप्ट, टेनेट या मैक्सिम। किसी भी चीज़ को लेकर के आपने कोई ना कोई सिद्धांत जीवन में ज़रूर बनाया होगा। वैसे ही सरकारें भी किसी ना किसी चीज़ के लिए या हर चीज़ के लिए कह लो कोई ना कोई सिद्धांत बना करके रुकती है, रखती है। तो कुत्तों के लिए भी सरकार का एक सिद्धांत है हमारे भारत में, आगे आपको बताया जाएगा। इस सिद्धांत को, इस जो है डॉगमा को चैलेंज करने का, चुनौती देने का वक्त आ गया है। जिस प्रिंसिपल पे सरकार कुत्तों को लेकर के चलती है गली के स्ट्रे डॉग्स को, वो प्रिंसिपल अब उतना रेलेवेंट नहीं है आज के वक्त में। इनकी संख्या को, तादाद को कंट्रोल में करने की ज़रूरत है। समझ में आ गई बात? Challenging Dogma बात वही कर रहा है, on the threat from stray dogs. उस थ्रेट की बात हो रही है, उस डेंजर या उस चुनौती की बात हो रही है जो स्ट्रे डॉग से हमें आ रहा है। स्ट्रे क्या होता है? आवारा, गलियों में घूमने वाले, होमलेस, वेंडरिंग, आप देखते हो ना। चलिए अब इसके टाइटल पैराग्राफ को देखेंगे क्या कहना चाह रहा है। डॉगमा, ये वर्ड अभी आगे आपको डिटेल में करवाएंगे। स्ट्रे का मतलब होता है गली में घूमने वाला आवारा, जो कि किसी का कोई ठिकाना ना हो तो वो स्ट्रे हो जाता है अपने आप ही। कह रहा है जी the threat from stray dogs must be framed as a public health issue. कह रहे जो थ्रेट हमें मिल रही है ना, जो चुनौती हमें मिल रही है आवारा कुत्तों से, स्ट्रे डॉग से, कह रहे इस थ्रेट को फ्रेम किया जाना चाहिए, इस थ्रेट को दिखाया जाना चाहिए। फ्रेम करना किसी चीज़ को अच्छे से दिखाना, इस्टेब्लिश करना। और कैसे? एक पब्लिक हेल्थ इशू के तौर पे, लोगों की जान के जुड़े हुए एक, लोगों की हेल्थ से जुड़े हुए एक इशू के तौर पे। तो ये जो नया जो है ना डॉगमा सरकार को अपनाना चाहिए। इस थ्रेट को नज़रअंदाज बिल्कुल भी ना किया जाए। गली के घूमते हुए कुत्ते किसी को भी काट सकते हैं, रिसेंटली कुछ एक्सीडेंट्स भी हुए हैं, तो इसलिए इस थ्रेट को एक पब्लिक हेल्थ इशू की तरह सरकार सोचे और दिखाए ताकि इन कुत्तों की तादाद कम हो सके। थ्रेट आपका सब्जेक्ट है, must be framed, must be framed इसकी वर्ब है। फ्रेम करना, दिखाना, एस्टेब्लिश करना, फॉर्मुलेट करना।
चलिए अब जल्दी से आर्टिकल की सारी वोकैब पे नज़र डालेंगे ताकि जब आप पढ़ रहे हो तो इसको स्मूथली पढ़ते जाओ, है ना। ये भारी भारी वर्ड जो हैं वोकैब के शुरू में एक साथ ही हम देख लेते हैं और उसी के साथ में
जिन प्यारे प्यारे स्टूडेंट्स ने ऐप को डाउनलोड नहीं किया है, वाई टी ऐप को डाउनलोड करो, आपकी अपनी ऐप है। फर्स्ट कमेंट में इसका लिंक रखा है इसी वीडियो के नीचे। ऐप पे आपको मिलेंगे courses for writing, SSC and banking. Writing course में डिस्क्रिप्टिव लिखना सीखते हो, यूपीएससी या किसी भी एग्जाम के लिए essay, summary, report, précis. Almost sixty to eighty hours का कोर्स है। अच्छे ढंग से करोगे तो इंडिपेंडेंटली राइट करना सीख जाओगे इन इंग्लिश। ये कोड लग रहा है, इसको लगा करके आप फायदा ले सकते हैं आज मिडनाइट तक 475 में। अभी इसका प्राइस बढ़ने वाले हैं नेक्स्ट मंथ से, उससे पहले फ़ायदा जरूर से लें। बैंकिंग कोर्स के अंदर आपको पूरा बैंकिंग का सिलेबस, क्लरिकल और पीओ, प्रीलिम्स और मेंस का प्लेंटी ऑफ प्रैक्टिस सेशंस के साथ में कवर करवाया जाता है। तो सही अप्रोच देख करके कैसे मार्क्स को बूस्ट करना है ये बैंकिंग कोर्स में सीख सकते हैं। इसी तरीके से एसएससी के कोर्स में एसएससी के सभी एग्जाम्स का प्रीलिम्स और मेंस आपको तैयार करवाया जाता है। एक एक वैरायटी के क्वेश्चन को डिटेल्ड अप्रोच के साथ में करना सिखाया जाता है। कोर्सेज से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो, ये टीम का नंबर है, आप इस पर व्हाट्सअप करके टीम से बात कर सकते हैं। ऐप का लिंक इसी वीडियो के फर्स्ट कमेंट में रखा हुआ है।
चलो जी, ये वोकैब शीट है अपनी। अबोमिनेबल से शुरू करना है और छः सात वर्ड्स हैं आज वोकैब के। जूम इन करते हैं इसको। चलो, अबोमिनेबल वर्ड पिछले दो वीक में मेरे ख्याल से तीन बार आ चुका है। बहुत ही बुरी चीज़ को बोलते हैं अबोमिनेबल, एक्सट्रीमली बैड, बैड है ना, exceptionally bad. Child rape is the most abominable crime. Child rape जो है सबसे बुरा क्राइम है, सबसे बुरा गुनाह है। अब देखो अबोमिनेबल बहुत ही ख़राब चीज़ के लिए कुछ सिनोनिम्स है अपने पास, जैसे कि आता है अबोरेंट, हीनस, रिपंगनेंट, इग्रीजियस। इग्रीजियस आया था तीन चार दिन पहले, है ना। ग्रूसम, मकाब और विशियस। ये जो मकाबरे लिखा हुआ है इसको बोलते हैं मकाब। कई बार बता चुका हूँ ये वर्ड बड़ा एडवांस वर्ड है। आज की क्लास में मकाब वर्ड रिपीट होगा, है ना, इस वर्ड को आर्टिकल में देखेंगे। देखो बार बार ये वर्ड्स इंटरचेंज होके आ रहे हैं, कभी इग्रीजियस आ जाता है, है ना, कभी डिस्गस्टिंग आ जाता है, कभी ये जो है वॉमिनेबल आ जाता है। चलो नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं। वोकैब को याद करने का यही तरीका है, जितने वर्ड्स आप रीडिंग के अंदर एनकाउंटर करो उनको एक बार नज़र डाल लो। तो जो बच्चा रीडिंग कर रहा है ना रोज़, उसके ये वोकैब जो है ना बड़ी दुरुस्त हो जाती है। अलग से इसको देने की ज़रूरत नहीं है वक्त, रोज़ कहीं इसको आपको लेके बैठना नहीं है कि बीस वर्ड याद करूँगा, पचास वर्ड याद करूँगा। वीक में एक बार रिवीजन किया जा सकता है, वो बड़ी अच्छी चीज़ होगी। लेकिन रोज़ या day to day to day basis पे रीडिंग के दौरान जो वोकैब आ रही है उसी पे ध्यान देना है। That is the best way to learn vocab. अगला वर्ड है डिलेमा। डिलेमा का मतलब होता है धर्म संकट, अ डिफिकल्ट सिचुएशन, है ना। At the start of the second wave of the pandemic the nation was in a dilemma over the necessity of lockdowns. Pandemic की दूसरी लहर की शुरुआत में पूरा देश एक डिलेमा में था, एक धर्म संकट में था, लॉकडाउन्स की नेसेसिटी को लेके, लॉकडाउन्स की ज़रूरत को लेके। कुछ लोग कह रहे थे कि लॉकडाउन ज़रूरी है, कुछ लोग कह रहे थे ज़रूरी बिल्कुल नहीं है। तो धर्म संकट सा था कि फिर से लगाया जाए या ना लगाया जाए। अब धर्म संकट को प्रेडिकामेंट, क्वांड्री, बाइंड या हॉब्सन्स चॉइस भी बोलते हैं। बहुत ही अच्छी इडियम है ये हॉब्सन्स चॉइस, है ना। एक तरफ कुआं दूसरी तरफ खाई, ऐसी चॉइस जिसमें कोई चॉइस हो ही ना। तो धर्म संकट नाम के डिलेमा नाम के वर्ड को आर्टिकल में देखेंगे।
अगला वर्ड है बाय नो मीन्स। ये फ्रेज होता है एक adverbial phrase. By no means का मतलब होता है बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं, नॉट एट ऑल, है ना, नॉट एट ऑल या बिल्कुल भी नहीं। तो ये फ्रेज आर्टिकल में आएगा। Unemployment is by no means limited to uneducated job seekers. Unemployment जो है बिल्कुल भी नहीं लिमिटेड है, बिल्कुल भी सीमित नहीं है अनपढ़ जॉब सीकर्स के लिए, ऐसे लोगों के लिए जिनको जॉब चाहिए और जो अनपढ़ है। अनएम्प्लॉयमेंट आजकल पढ़े लिखों में भी मिलेगी आपको, अनपढ़ लोगों, सिर्फ अनपढ़ लोग ही जो है बेरोजगार नहीं है, है ना। By no means it is limited to uneducated people. Hardly, scarcely या बेरली इसके सिनोनिम्स हैं। ये फ्रेज आर्टिकल में आज आने वाला है। कॉनन्ड्रम, ये वर्ड तो आप अच्छे से जान ही चुके होंगे इतने दिनों में। एक ऐसी पजल जिसका कोई सोल्यूशन निकालना बड़ा मुश्किल हो, कहलाती है इंग्लिश में कॉनन्ड्रम। इसको एनिग्मा, रिडल, मिस्ट्री, पैराडॉक्स, इन सभी वर्ड से बताया जा सकता है। Aarushi murder case is still a conundrum for the intelligence agencies. Aarushi murder case आज भी एक कॉनन्ड्रम है, एक पजल है इंटेलिजेंस एजेंसीज के लिए। समझ गए ना, जो एजेंसीज इंटेलिजेंस को गैदर करती हैं, जैसे जो अपनी सीबीआई है या पुलिस है। चलिए नेक्स्ट वर्ड है अपने पास एनकम्बरेंस। एनकम्बरेंस, देखिए ये एनकम्बरेंस वर्ड जो बनाना, ये बना है एनकम्बर से। एनकम्बर एक वर्ब है और एनकम्बर का मतलब होता है रेस्ट्रिक्टेड करना, किसी सीमा में किसी को बांधना। एनकम्बरेंस का मतलब होता है जी रेस्ट्रिक्शन या हर्डल, रेस्ट्रिक्शन या हर्डल। आगे बात समझ में। एनकम्बर मतलब रेस्ट्रिक्शन लगाना, पाबंदी लगाना। एनकम्बरेंस मतलब पाबंद, है ना, मतलब एनकम्बरेंस मतलब पाबंदी, ये पाबंदी लगाना और वो हो गया पाबंदी। इसी से एडजेक्टिव बनेगा एनकम्बर्ड, ऐसा आदमी जिस पे पाबंदी लगी हो, जो पाबंद हो। तो ये तीन फॉर्म्स हैं एक ही वर्ड की, पाबंदी लगाना, पाबंदी और पाबंद। Encumber, encumbrance and encumbered. Corruption is a major encumbrance in the growth story of India. Corruption एक बड़ी पाबंदी है, एक बड़ी रिस्ट्रिक्शन है, एक बड़ी हर्डल है भारत की ग्रोथ स्टोरी में, भारत की विकास की कहानी में। आज ये वर्ड एनकम्बरेंस आर्टिकल में देखेंगे। अब ये इसके सभी सिनोनिम्स हैं पाबंदी के, hindrance, obstruction, road block, deterrent, है ना। चलिए अगला वर्ड है अपने पास इनडिफरेंस। डिफरेंस का मतलब होता है फ़र्क, और इन लगाया गया है इसका एंटोनिम बनाने के लिए। इनडिफरेंस का मतलब है आपका लैक ऑफ कंसर्न, किसी चीज़ से फ़र्क ना पड़ना। जैसे आपने न्यूज़पेपर में कुछ पढ़ा कि यूक्रेन में ये हो गया, आपने पढ़ा और आप आगे बढ़ गए, क्योंकि अपने कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है, अपने यूक्रेन में नहीं रहते हैं, अपने इस चीज़ को आंखों से नहीं देख रहे हैं। तो यही हमारा इनडिफरेंस है, यही हमारा लैक ऑफ कंसर्न है। Indifference to your career can cost you dearly. अगर अपने करियर के लिए भी लैक ऑफ कंसर्न रखते हो तो ये चीज़ आपको कॉस्ट कर सकती है, इस चीज़ की आपको कीमत चुकानी पड़ सकती है बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही डियरली। डियरली का मतलब होता है वेरी एक्सपेंसिव, बहुत एक्सपेंसिव कीमत आपको चुकानी पड़ सकती है।
एंड इनडिफरेंस को अपने डिसइंटरेस्ट, नॉनशैलेंस, अपैथी और कैलसनेस से भी बताते हैं। कैलसनेस होता है आपकी कोल्ड हार्टेडनेस, एकदम ठंडा दिल हो ना आपका किसी चीज़ के लिए तो आप कैलस होते हैं, बिल्कुल आपको कुछ फ़र्क ना पड़ रहा हो, तो इसलिए इनडिफरेंस का ही सिनोनिम है, ये वर्ड आर्टिकल में आएगा। लास्ट वर्ड है आज का मैनेस, नया वर्ड है। मैनेस का मतलब होता है एक ऐसी चीज़ जिससे ईवल या डेंजर का सोर्स आपको लगे, ऐसी चीज़ जिससे आपको बुराई और ख़तरा दिखाई देता हो, menace. For example, drunk drivers are menace to everyone on the road. शराब पिए हुए जो ड्राइवर्स हैं, ड्रंक ड्राइवर्स जो हैं, वो एक खतरा है, एक बुरी चीज़ है हर आदमी के लिए जो सड़क पे घूम रहा है, वो मैनेस है सभी के लिए। तो मैनेस नाम का वर्ड आर्टिकल में देखेंगे। मैनेसिंग इसकी एडजेक्टिव फॉर्म है, ऐसी चीज़ जो मैनेसिंग हो, जो खतरे से भरी हो। मैनेस मतलब खतरा और मैनेसिंग मतलब खतरे भरा। पेरिल, डेंजर, थ्रेट, वार्निंग सभी इसके सिनोनिम्स हैं, वर्ड आर्टिकल में आ जाएगा। चलो अब जल्दी से अपने आर्टिकल की लेते हैं एक समरी। देखिए समरी ये है कि दुनिया की एक सिंपल सा फॉर्मूला है, अप्रोच है डॉग्स को लेकर के, आवारा कुत्तों को लेके। आवारा कुत्ता सड़क पे नहीं घूमेगा। अगर कुत्ता आपका है, पालतू है, आपने उसके गले में लीश बांध रखी है, सरकार के पास रजिस्टर्ड है आपके नाम से, तब तो आप उसको सड़क पे ला सकते हो। लेकिन अगर कोई कुत्ता किसी का पालतू पालतू नहीं है तो सरकार की जिम्मेदारी है उस कुत्ते को इंजेक्शन देके मार दे। लेकिन भारत की पॉलिसी कुछ अलग है, हम बहुत कंपैशनेट पॉलिसी को लेकर के चलते हैं। डॉग अगर सड़क पे घूम रहा है, किसी का नहीं भी है, सरकार उसको नहीं मारेगी, सिर्फ उसको स्टेरलाइज करेगी, सिर्फ उसके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स को रिमूव करेगी ताकि इनकी तादाद को कम कर सके। और ये पॉलिसी फेल हो चुकी है पिछले साठ सत्तर सालों में। डॉग्स की संख्या बढ़ रही है और ये बार बार लोगों को क्या करते हैं, अटैक करते हैं। हमारा आर्टिकल कह रहा है कि इस डॉगमा को, इस पॉलिसी को चैलेंज करने का वक्त आ गया है, चेंज करने का वक्त आ गया है। सड़कें लोगों के, ह्यूमंस के चलने के लिए हैं, इस पे स्ट्रे डॉग्स जो हैं बिल्कुल भी एक्सेप्टेबल नहीं होने चाहिए। आज की समरी है, आज की टोन है एनालाइजिंग, एनालाइज कर रहा है सरकारी पॉलिसी को और सजेस्टिंग, सरकार को सजेस्ट कर रहा है क्या सरकार कर सकती है। चलिए शुरू करें। कह रहे जी, the newspaper rule of thumb is that the dog bites man stories are not newsworthy. कह रहे जी न्यूज़पेपर का रूल ऑफ थंब ये है। रूल ऑफ थंब का मतलब होता है आ, एक ऐसा कानून, एक ऐसा रूल जो कि आपको चलना ही है, मतलब एक समझते हैं ना रॉस, एक देसी सा फॉर्मूला। तो न्यूज़पेपर वाले लोगों का एक देसी फॉर्मूला, रूल ऑफ थंब ये होता है कि जो डॉग बाइट्स मैन, कुत्ते ने आदमी को काट लिया, कह रहा है इस प्रकार की जो स्टोरीज हैं, जो न्यूज़ हैं, वो न्यूज़ वर्दी नहीं है, उनको न्यूज़पेपर में जगह नहीं मिलनी चाहिए। आगे बात समझ में? तो न्यूज़पेपर में ऐसी जो आपको न्यूज़ बहुत कम मिलेगी कि आप कोई आदमी जा रहा था उसको डॉगी ने काट लिया। रूल ऑफ थंब इसकी वर्ब है इस, स्टोरीज की वर्ब है आर. ये जो रूल ऑफ थंब वर्ड है ना, इसका हिंदी मुझे मीनिंग याद नहीं आ रहा, आप देख लेना, इसको चेक करना, कुछ बोलते होंगे हिंदी में। जनरली इसको कुछ लोग गलत तरीके से बोलते हैं, इसको बोलते हैं थंब रूल।
थंब रूल है ना, एक आड़ू सा रूल, एक रॉ सा, एक देसी सा रूल बोलते हैं थंब रूल। लेकिन थंब रूल गलत वर्ड है, गलत फ्रेज है, इसको रूल ऑफ थंब बोला जाता है, ठीक है। तो कभी भी थंब रूल ना बोले, ये थंब रूल है, इसको बोले रूल ऑफ थंब। आगे कह रहे, कह रहे जी however with a nearly 1.45 crore stray dog population bracket में 2019 livestock census and a dubious distinction of being the world's dog bite and rabies capital, India stray dog menace has a steady presence in the media ecosystem. कह रहे हैं फिर भी हालांकि लगभग 1.5 करोड़ स्ट्रे डॉग्स की पॉपुलेशन के साथ ही, आवारा कुत्तों की आबादी के साथ ही 1.5 करोड़ है ना, ये 1.5 करोड़ है 2019 की लाइव स्टॉक की सेंसस से। लाइव स्टॉक का मतलब होता है जानवर, तो जानवरों की जनगणना जो हुई थी 2019 की, उसके हिसाब से हम 1.5 करोड़ बता रहे हैं। और कह रहा है एक डूबियस डिस्टिंक्शन के साथ ही, डिस्टिंक्शन का मतलब होता है एक एमिनेंस, एक स्टेटस, और डूबियस का मतलब होता है डाउटफुल। एक डाउटफुल सी स्टेटस के साथ ही, एक उपाधि के साथ ही, और जो किस चीज़ की है, जो बीइंग होने की है दुनिया की डॉग बाइट और रेबीज कैपिटल। तो इंडिया को अनऑफिशियली दुनिया की डॉग बाइट रेबीज कैपिटल बोला जाता है, क्योंकि इतने स्ट्रे डॉग्स हैं यहाँ पे कि कभी ना कभी किसी ना किसी के कुत्ता तो खाए हुआ है, रेबीज का इंजेक्शन लगा ही हुआ है। कह रहे जी इन दोनों चीज़ों के साथ ही, 1.5 करोड़ कुत्तों के सड़कों पे होने के साथ ही और भारत को ये उपाधि अनऑफिशियली मिलने के साथ ही हुआ क्या, हुआ ये कि भारत की जो स्ट्रे डॉग मैनेस है, स्ट्रे डॉग से आने वाला भारत को जो खतरा है भारतीयों को, कह रहा है उसका एक स्टडी प्रेजेंस है, उसका एक लगातार, अ, उपस्थिति है, उसकी विद्यमान है वो, है ना, प्रेजेंट है वो हमारी मीडिया में, हमारी न्यूज़ में और हमारे चैनल्स में, हमारे पूरे इकोसिस्टम में। और कब तक प्रे-, प्रेजेंट है ये? To the point of being anaesthetising, उस पॉइंट तक, उस कगार तक जो है एनेस्थेटिसाइजिंग होने की। अब ये क्या होता है एनेस्थेटिसाइजिंग? एनेस्थीसिया आपने सुना होगा, मरीज को आप दवा देके ऑपरेशन से पहले सुलाते हैं, एनेस्थीसिया देते हैं। अगर कोई चीज़ एनेस्थेटिसाइज करती है तो वो चीज़ आपको एकदम डिजी या काम बना देती है, मतलब उस चीज़ को देख करके आप बिल्कुल भी आपके मन में कुछ आता नहीं है, रोज़ की बात हो जाती है आपके लिए। तो इस तरीके से भारत में इतना ज़्यादा ये चीज़ें आम है कि हमें फ़र्क ही नहीं पड़ता, हम सुनते हैं और आगे बढ़ जाते हैं, है ना। स्ट्रे डॉग मैनेस एक पूरे तरीके से प्रेजेंट चीज़ है हमारे मीडिया इकोसिस्टम में। सेंटेंस की स्ट्रक्चर समझ चुके हैं, थोड़ा लंबा है। स्ट्रे डॉग मैनेस, इसकी वर्ब है हैज़, मैनेस का मतलब होता है सोर्स ऑफ डेंजर या ईवल, ऐसी चीज़, बहुत ख़राब चीज़ जिससे आपको बहुत खतरा हो। चलिए, डूबियस का मतलब होता है डाउटफुल, जो बियॉन्ड बिलीफ हो, जिस पे आप जि-, मतलब समझ गए ना, जिस पे आपको यकीन ही ना आए, डूबियस कहलाता है। डिस्टिंक्शन का मतलब होता है हाई स्टेटस या उपाधि, एमिनेंस भी बोल सकते हैं इस चीज़ को। चलिए और आगे बढ़ेंगे।
कह रहे जी occasionally the stupor is broken by the macabre. कह रहे जी कभी कभी ये जो स्टूपर है, स्टूपर का मतलब होता है कोमा, शॉक। कभी कभी आप शॉक में या कोमा में आ जाते हैं ना किसी चीज़ को देख के। कह रहे जी ये जो शॉक या जो कोमा है, कह रहे कभी कभी ये ब्रोक होता है, तोड़ा जाता है मैकाब के द्वारा, बहुत ही ख़राब किसी घटना के द्वारा। तो हमें तो फ़र्क पड़ नहीं रहा आजकल, गली में कुत्ते घूम रहे हैं, हम भी वहाँ घूम रहे हैं, बच्चे भी खेल रहे हैं, क्योंकि एक ये रूटीन लाइफ का पार्ट हो चुका है। कह रहे ये जो कोमा से हम गुजर रहे हैं ना, कभी कभी ये कोमा तब टूटता है जब बहुत ही ख़राब घटना के बारे में हम सुनते हैं। Macabre, egregious, horrible, heinous, abominable, याद है ना सारे वर्ड, बहुत ही ख़राब चीज़, वेरी डेंजरस या very bad thing, exceptionally bad thing. Stupor एक नया वर्ड है आपके लिए, इसका मतलब होता है शॉक या फिर कोमा। अब कैसे हुआ मैकाब? कह रहे जी an infant in a Rajasthan hospital was reportedly taken away by stray dogs while strays attacked a 4-year-old with fatal results. कह रहे एक छोटा सा बच्चा इन्फेंट, इन्फेंट का मतलब होता है एक साल से छोटा। कह रहे जी 365 दिन से एक छोटा बच्चा जो था राजस्थान में हॉस्पिटल में, उसको रिपोर्टेडली, रिपोर्ट किए जाने वाले तौर पे, कथित तौर पे टेक अवे किया गया, उठा के ले जाया गया गली के घूमने वाले कुत्तों के द्वारा। तो वो कुत्ते हॉस्पिटल से बच्चा उठा के ले गए, सरकारी अस्पताल होगा, घुस गए होंगे अंदर। जबकि स्ट्रेज ने, गली के आवारा कुत्तों ने अटैक कर दिया 4 साल के एक बच्चे को फेटल रिजल्ट्स के साथ में, बहुत ही ख़राब रिजल्ट्स के साथ में। फेटल का मतलब होता है जानलेवा, मतलब बच्चे की जान ले ली। Which was captured by CCTV cameras in Telangana, जो चीज़ कैप्चर भी की गई सीसीटीवी कैमराज पे तेलंगाना नाम के इस राज्य में। तो इस तरीके से दो घटनाएँ देखी हमने, मैकाब का एग्जाम्पल देखा, बहुत ही ख़राब चीज़ों को हमने देखा। इन्फेंट की वर्ब है was taken away, infant was taken away passive voice में, और स्ट्रेज की वर्ब है अटैक्ड एक्टिव वॉइस में। वॉइस पे ज़रूर ध्यान देना है, हर सेंटेंस की स्ट्रक्चर जब भी देखो तो ये चेक किया करो ये एक्टिव वॉइस है या पैसिव वॉइस है, आपकी अंडरस्टैंडिंग यहीं से बिल्ड होती है। विच की वर्ब है कैप्चर्ड, विच आया है इस पूरी घटना के लिए। जब अटैक किया ना बच्चों, बच्चे पे कुत्ते ने, तो इस पूरी घटना को जो है विच के लिए विच से बताया गया, विच वॉज कैप्चर्ड। चलिए और आगे बढ़ते हैं। कह रहे जी both incidents constitute only a fraction of the many dog attacks. कह रहे जी दोनों जो इंसिडेंट्स हैं जिनको सुन के आपको बड़ी नफरत हो जाएगी इन डॉग से, ये इंसिडेंट जो है ना ये बनाते हैं, कॉन्स्टिट्यूट करते हैं, मेकअप करते हैं सिर्फ एक हिस्से को, एक फ्रैक्शन को बहुत सारे डॉग अटैक्स के। तो यही दो किस्से नहीं है, बहुत सारे हैं जो टीवी मीडिया में आप नहीं देखते, इनके अलावा भी। इंसिडेंट्स की वर्ब है कॉन्स्टिट्यूट, कॉन्स्टिट्यूट का मतलब होता है मिलके बनाना। कह रहा जी despite the acknowledgement of the crisis by states, the centre, the judiciary, municipalities and non governmental organisations और एनजीओस, the problem festers. कह रहे जी डिस्पाइट यानी कि बावजूद, अच्छा किसके, मान लेने के, एक्नॉलेज कर लेने के इस समस्या को, इस क्राइसिस को, इस पूरी आपदा को, और किसके द्वारा, राज्यों के द्वारा, केंद्र सरकार के द्वारा, न्यायपालिका के द्वारा, म्यूनसिपालिटीज नगर पालिका के द्वारा और बहुत सारे एनजीओज के द्वारा। कह रहे बावजूद इस समस्या को मान लेने के, एक्नॉलेज कर लेने के, सब मानते हैं कि ये समस्या सड़कों पे है, कह रहे इसके बावजूद ये प्रॉब्लम, ये समस्या आज भी फेस्टर कर रही है। फेस्टर का मतलब होता है किसी चीज़ का और ख़राब होते जाना, किसी घाव का, किसी और समझ गए ना, वूंड है या कोई घाव है उसके अंदर और जो ख़राब होता जाता है ना, उसको इंग्लिश में बोलते हैं फेस्टर होना। तो ये प्रॉब्लम, ये जो घाव है ना समस्या का, ये एग्रावेट ही होता जा रहा है और ख़राब होता जा रहा है। ये फेस्टर वर्ड आप प्रॉब्लम और वूंड के साथ में ज़रूर देखेंगे। अ फेस्टरिंग वूंड एक ऐसा घाव है जो भरने का नाम नहीं ले रहा है और आगे से आगे बिगड़ता जा रहा है, है ना, फेस्टरिंग। चलिए अब नेक्स्ट पैराग्राफ पे आ जाओ, देखें इस समस्या का गवर्नमेंट क्या सोल्यूशन कर सकती है। कह रहा है जी dogs have a unique relationship with man's evolutionary history, one of companionship. कह रहे डॉग्स की एक बहुत ही यूनिक सी रिलेशनशिप है, बहुत ही आ, खास रिश्ता है आदमी के इवोल्यूशनरी हिस्ट्री के साथ में, आदमी आदमी के, इंसान के विकास के हिस्ट्री के साथ में। इवोल्यूशनरी मतलब जैसे हमारा इवोल्यूशन हुआ, पहले बंदर थे, बंदर से चिंपांजी बने, लंगूर बने, फिर लंगूर से आदमी बने। तो हमारी हिस्ट्री के साथ में डॉग्स की हिस्ट्री भी साथ साथ चली है। बड़ा यूनिक रिलेशनशिप है और रिलेशनशिप जो है ना वो कंपेनियनशिप का है, दोस्ती का है। डॉग्स की वर्ब है हैव, ठीक है। इवोल्यूशनरी मतलब डेवलपमेंट से रिलेटेड, कंपेनियनशिप मतलब फ्रेंडशिप। कह रहा है जी this poses a moral dilemma of being responsible for their welfare but also confronting the vagaries of their evolution from wolves and their territorial instincts. कह रहा है ये जो दोस्ती का रिश्ता है ना, यही पोज करता है, यही खड़ा करता है एक नैतिक डिलेमा को, नैतिक धर्म संकट को। और किस चीज़ का धर्म संकट है? ये धर्म संकट है होने का रिस्पॉन्सिबल यानी कि जिम्मेदार, इनकी भलाई के लिए, इनके वेलफेयर के लिए। तो एक तो हमारे पास ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि कुत्ते हमारे सबसे पुराने दोस्त हैं, वफादार वफादार दोस्त हैं, तो इनके वेलफेयर के लिए हम जिम्मेदार हैं। लेकिन साथ ही साथ बट ऑल्सो हमें कन्फ्रंट भी करना है, ये डिलेमा कन्फ्रंट करने की भी है, सामना करने की भी है उन वेजरीज को, उन चेंजेस को जो उनके इवोल्यूशन में आए हैं, उनके डेवलपमेंट में आए हैं वुल्फ से, भेड़ियों से, और उनके टेरिटोरियल इंस्टिंक्ट्स को, उनके अंदर की उस गट फीलिंग को जो टेरिटरी को लेकर के उनकी होती है। कुत्ते अपनी टेरिटरी को लेकर के बड़े डिफेंसिव होते हैं, अगर उसकी टेरिटरी में कोई दूसरा डॉगी आ जाए तो वो लड़ने लगेगा उससे। इवन इंसानों से भी वो कम्पीट करता है अपनी टेरिटरी के लिए, क्योंकि वो वुल्फ से पैदा हुआ है, भेड़ियों से ही कुत्ता पैदा हुआ है। तो कह रहा है ये एक मॉरल से डिलेमा हमारे सामने है, इन कुत्तों को एक भेड़ियों से पैदा हुआ एक डेंजर समझें या फिर इनको अपना दोस्त समझ के इनके वेलफेयर के लिए रिस्पॉन्सिबल हो जाए। दिस की वर्ब है पोजिस, पोज का मतलब है खड़ा करना। ये वर्ड आपको मिलेगा डेंजर के साथ, डिलेमा के साथ, क्वेश्चन के साथ में, डाउट के साथ में, है ना। नेगेटिव चीज़ों को खड़ा करने के लिए पोज नाम के वर्ड को यूज़ करते हैं। डिलेमा आप जानते हैं, धर्म संकट। इसके लिए एक मैंने आपको ईडियम बताई थी, हॉब्सन्स चॉइस, याद रखना, आज के क्विज में कहीं पूछ लूँ, ठीक है। हॉब्सन्स चॉइस, एक तरफ कुआं दूसरी तरफ खाई, हॉब्सन्स चॉइस। चलिए, कन्फ्रंट करना यानी कि सामना करना, वेजरी का मतलब होता है बदलाव यानी कि चेंज। इनके एवोल्यूशन में बहुत सारे बदलाव आए हैं। ये भेड़िए ही हैं लेकिन इस तरह के भेड़िए हैं जो इंसानों के साथ रहने को ट्रेंड है। चलिए, इंस्टिंक्ट का मतलब होता है आपकी सिक्स सेंस या आपकी गट फीलिंग, आपके रिफ्लेक्सेस। कह रहे जी while by no means a conundrum unique to India, much of the world has drawn the line by de recognising the rights of stray animals. कह रहे जी जहां ये बिल्कुल भी एक कॉनंड्रम नहीं है, बिल्कुल भी एक पहेली नहीं है जो यूनिक टू इंडिया है, जो इंडिया के लिए खास है। इंडिया में ये पहेली नहीं है, दुनिया भर में है ये पहेली, कुत्तों के साथ क्या किया जाए। कह रहे जहां बिल्कुल भी ये इंडिया के लिए यूनिक नहीं है, वहीं ज़्यादातर जो मच ऑफ द वर्ल्ड है उसने ड्रॉ कर दिया एक लाइन को, उसने एक लक्ष्मण रेखा खींच दी है, उसने एक दहलीज बना दी है। और कैसे डी रिकॉग्नाइज करके इन स्ट्रे एनिमल्स के राइट्स को। दुनिया क्या कहती है कि इनका कोई राइट नहीं है सड़क पे स्ट्रे एनिमल्स का, आवारा जो है एनिमल्स का, चाहे गाय हो, भैंस हो, डॉगी हो, है ना, इनका काम है या तो जंगलों में या आपके पालतू घरों में, है ना, पालतू बन के आपके घर में। तो अब यही बता रहा है आगे कॉलम लगा के, if leashed and registered humans custodians are obliged to take care of them. अगर वो लीस्ड हैं, गले में उनके लीश बंधी हुई है, उनके गले में पट्टा है और वो सरकार के पास रजिस्टर्ड हैं, तभी उनके ह्यूमन कस्टोडियंस जो हैं, उनके आदमी जो कस्टडी में उनको लेके रख, रखते हैं, उनके जो मालिक हैं, वो ऑब्लाइज्ड हैं, वो कंपेल्ड हैं, और क्या करने के लिए, इनका ध्यान रखने के लिए, टेक केयर ऑफ देम करने के लिए। अगर आपका डॉगी है तभी आपको ध्यान रखना है, नहीं तो सड़क पे कोई डॉगी है तो ये आपकी बिल्कुल जिम्मेदारी नहीं है कि वो सड़क पे रहे खाए, ये सरकार की जिम्मेदारी है उसको सड़क से हटाया जाए। तो ये लाइन दुनिया खींच चुकी है काफ़ी पहले डॉगीज़ को लेकर के। मच की वर्ब है, मच ऑफ द वर्ल्ड की वर्ब है, हैज़ ड्रॉन। कॉनंड्रम मतलब पहेली, मिस्ट्री, पैराडॉक्स, एनिग्मा, रिडल, है ना, ये वर्ड आपको करवा चुके हैं ऊपर ग्रामर के वक्त में। बाय नो मीन्स मतलब नॉट एट ऑल, यानी कि बिल्कुल भी नहीं। लीस्ट का मतलब है जिसके गले में लीश हो, जिसके गले में पत्ता हो, जो पट्टा हो। और ये ऑब्लाइज का मतलब होता है किसी काम को करने के लिए बाध्य है, किसी काम को करने की जब बर्डन आप पे होगी तो आप उसको करने को ऑब्लाइज्ड होंगे। कह रहा है जी if not the state as a last resort is encumbered to euthanize them in the interest of public health. कह रहा अगर ऐसा नहीं है, इफ नॉट, इफ नॉट से पता लग गया कि ये पूरी बात अगर ऊपर वाली नहीं है, तो फिर जो स्टेट है, जो राज्य है, एक लास्ट रिसोर्ट के तौर पे, आखिरी चारे के तौर पे एनकम्बर्ड है, पाबंद है इनको यूथनाइज करने के लिए। यूथनाइज करना मतलब किसी जानवर को या किसी भी जो है जीवित वस्तु को, जीवित जो ऑर्गेनिज्म को दवाई देके मारना, ठीक है। कई बार ह्यूमंस को भी यूथनाइज किया जाता है। अगर कोई ऐसा आदमी है जो हॉस्पिटल में ही है, बोल नहीं सकता, चल नहीं सकता, एज बहुत हो गई है, डॉक्टर्स ने बोल दिया ब्रेन डेड है, तो सरकार उसको यूथनाइज करने का आपको परमिशन दे सकती है, दवा के जरिए उस आदमी को मुक्ति दी जा सकती है। तो कह रहे तो स्टेट भी पाबंद है इन कुत्तों को मुक्ति देने के लिए पब्लिक इंटरेस्ट में, पब्लिक की हेल्थ की भलाई में, ठीक है। स्टेट की वर्ब है इज एनकम्बर्ड। एनकम्बर आपको बता दिया था, एनकम्बर एक वर्ब है, इसका मतलब है पाबंद करना। एनकम्बरेंस एक नाउन है, इसका मतलब है पाबंदी, और एनकम्बर्ड एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब है पाबंद। तो स्टेट पाबंद है, है ना। यूथनाइज देख लेना, किसी को जानबूझ करके दवा देके मारना कानून की हदों में रहते हुए। चलिए, लास्ट रिसोर्ट मतलब आखिरी चारा, रिसोर्ट मतलब सहारा या चारा।
कह रहा है जी the prevention of cruelty to animals act and the animal birth control या dogs rules 2001 which are being updated while aimed at limiting the stray population do nothing to improve public safety. कह रहे दो एक्ट्स हैं हमारे पास, एक एक्ट है ये वाला बड़े से नाम वाला जिसको हम बोलते हैं पीसी एक्ट, और दूसरे रूल्स हमारे पास ABC rules, animal birth birth control rules जो, जो है डॉग्स के ऊपर बने हुए, जिनको अपडेट भी कर रहे हैं हम। कह रहे ये एक्ट और ये जो रूल है ना, जहां ये एम्ड एट है, जहां इनका निशाना है लिमिट करना, सीमित करना डॉग्स की पॉपुलेशन को, ये डू नथिंग करते हैं, कुछ भी नहीं करते हैं इंप्रूव करने में पब्लिक की सेफ्टी को। ठीक है, तो ये यानी एक्ट और रूल तो हमने ही बना रखे हैं, लेकिन पब्लिक की सेफ्टी के लिए इन रूल्स और एक्ट्स में कोई भी कलम, कोई भी धारा आपको नहीं मिलेगी। इन दोनों की वर्ब है डू। चलिए और आगे बढ़ते हैं। कह रहा है जी the propose draft rules और the animal birth control rules 2022 only put forth procedural changes in sterilization and vaccination, permit only incurable ill and mortally wounded dogs to be euthanized. कह रहे जो प्रपोज ड्राफ्ट रूल्स हैं, ये 2001 वाले वो अपडेट हो रहे हैं ना, तो नए जो ड्राफ्ट रूल्स बने हैं अभी जो 2023-24 में पब्लिश होंगे, कह रहे हैं या फिर उनको आप बोल सकते हैं एनिमल बर्थ कंट्रोल रूल्स 2022। कह रहे वो जो रूल्स है ना, महज पुट फोर्थ करते हैं, सजेस्ट करते हैं। पुट फोर्थ करना सबके सामने, सबके फॉरवर्ड में किसी चीज़ को पुट करना है ना, सबके सामने रखना। ये महज सबके सामने रखते हैं, रिकमेंड रिकमेंड करते हैं, सजेस्ट करते हैं प्रोसीजरल चेंजेस को स्टेरिलाइजेशन में और वैक्सीनेशन में। कुत्तों का वैक्सीनेशन होता है रेबीज़ के लिए और स्टेरिलाइजेशन होता है। स्टेरिलाइजेशन में इनको इनफर्टाइल बना दिया जाता है, है ना, इनको रिप्रोड्यूस करने के लिए इनके रिप्रोडक्शन ऑर्गन्स को ख़त्म कर देते हैं। तो ये सिर्फ प्रोसीजरल चेंजेस बता रहे हैं कि ये दोनों काम कैसे होंगे, और ये परमिट करते हैं सिर्फ ऐसे डॉग्स को यूथनाइज किया जाना जो इनक्योरेबली इल है या मोर्टली वुंडेड है, जो ऐसे बीमार हैं जिनको क्योर नहीं किया जा सकता, या फिर इतने ज़्यादा चोटिल हैं कि वो मोर्टल हो चुके हैं, अब वो मतलब चोट जो उनकी जान ले लेगी, ऐसे केस में ही डॉग्स को आप दवाई देके मार सकते हो। तो ये रूल्स हमारे इतना ही परमिट करते हैं। कह रहा है जी which is what existing rules permits. कह रहा है ये वही चीज़ है जो एग्जिस्टिंग रूल्स भी परमिट करते हैं, नए रूल्स में कुछ नया नहीं किया आपने। पुराना रूल्स भी तो यही कहता था कि मोर्टली वुंडेड हो या बहुत बीमार हो तो इसको मार देना है, तो नए रूल में भी यही है। तो ये वही चीज़ है जो पुराने वाले रूल्स भी परमिट करते थे। And make leaders of resident welfare associations responsible for feeding strays in pockets. और कह रहे हैं ये नए रूल्स जो है ना, ये बनाते हैं, मेक करते हैं रेसिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन के लीडर्स को रिस्पॉन्सिबल यानी जिम्मेदार फीड करने का, खिलाने पिलाने का गली के आवारा कुत्तों को, स्ट्रे इन पॉकेट्स को। ठीक है, तो ये कहते हैं नए रूल्स, इनको खिलाओ पिलाओ, भूखा मत मारो, अगर मोर्टली वुंडेड नहीं है, इनक्योरेबली इल नहीं है तो उसको मार भी नहीं सकते हैं, गली में रहेगा, आपके साथ ही रहेगा। चलिए रूल्स की दो वर्ब्स हैं, पहली वर्ब है पुट फोर्थ, दूसरी वर्ब है दूसरी वर्ब है परमिट, तीसरी वर्ब है मेक। ठीक है, तो तीन वर्ब्स हैं रूल्स की, rules put forth, rule permit and rules make. Which की वर्ब है इज, रूल्स की वर्ब है परमिट। ये एग्जिस्टिंग रूल्स मतलब जो भी रूल्स चल रहे हैं, नए रूल्स आने से पहले वाले, पुराने वाले। मॉर्टली मतलब जानलेवा तौर पे, इन अ लाइफ थ्रेटनिंग मैनर। और स्टेरिलाइजेशन का मतलब होता है किसी जानवर को इनफर्टाइल बनाना, उसके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स को काट देना। स्टेराइल, स्टेराइल, स्टेरिलाइजेशन का एक और मीनिंग भी है, किसी चीज़ को डिसइंफेक्ट करना, सैनिटाइज करना, है ना। कभी-कभी आप देखोगे डॉक्टर भी है स्टेरिलाइज करता है अपने उपकरणों को, अपने पैराफर्नेलिया को गर्म पानी में डाल के पाँच मिनट दस मिनट, तो वो भी स्टेरिलाइजेशन है। और किसी जानवर को इनफर्टाइल बनाना वो भी स्टेरिलाइजेशन है। एक ही वर्ड दोनों मीनिंग्स हैं। चलिए, कह रहा है the P C A and A B C rules acknowledge that unchecked strays must be restrained. कह रहे दोनों ही रूल्स एक्नॉलेज करते हैं, इस बात को मानते हैं कि जो अनचेक्ड स्ट्रेज हैं, अनकंट्रोल्ड आवारा कुत्ते हैं, उनको रिस्ट्रेन किया जाना चाहिए, उनको सीमित किया जाना चाहिए। तो रूल्स में ये तो लिखा है कि इनको रिस्ट्रेन करना है, लेकिन ये नहीं लिखा कैसे किया जा सकता है। रूल्स की वर्ब है एक्नॉलेज, स्ट्रेज की वर्ब है restrained, must be restrained passive voice में। अनचेक्ड मतलब अनकंट्रोल्ड, जो मतलब जिनको कंट्रोल ना किया जा सके, ऐसे आवारा जो समझ गए ना, काट रहे हैं लोगों को, इधर उधर भाग रहे हैं एक पीछे आपके। कह रहे जी however they do not factor in the magnitude of the problem. कह रहे हैं हालांकि ये जो रूल्स हैं ये फैक्टर इन नहीं करते हैं। फैक्टर इन करना मतलब कंसीडरेशन में लेना, अपने कैलकुलेशन में लेना। ये रूल्स बिल्कुल भी कैलकुलेशन में ले नहीं पा रहे हैं, और किसको, इस समस्या के मैग्नीट्यूड को, जो प्रॉब्लम हम फेस कर रहे हैं उसके लेवल को। अब क्या मैग्नीट्यूड है? That there is nearly one stray for every hundred Indians and that India lacks the infrastructure and mechanism to ensure that the most vulnerable, the poor and their children are able to access treatment, and that expanding, expecting dog numbers to reduce on their own with sterilization and vaccination is a pipe dream. तो इसने तीन एग्जाम्पल दिए हैं आपको। पहला एग्जाम्पल ये है कि लगभग सौ भारतीयों पे, सौ इंडियंस पे एक आवारा जानवर आपको कुत्ता, भैंस या गाय मिलेगी सड़क पे। दूसरी चीज़ ये कि भारत में अभी भी कमी है, इंडिया अभी भी लैक करता है उस इंफ्रास्ट्रक्चर को, उस ढांचे को और उस मैकेनिज्म को, सिस्टम को जो इंश्योर करेगा कि सबसे वनरेबल जो हैं, सबसे कमज़ोर लोग जो हैं समाज के, गरीब लोग और उनके बच्चे, कह रहे वो लोग एबल हैं, वो लोग सक्षम हैं एक्सेस करने में, पहुंच रखने में ट्रीटमेंट तक। अरे बात समझ में कि डॉगी ने काटा तो उसके बाद उनको ट्रीटमेंट कैसे मिलेगी फटाफट से। और तीसरी चीज़, ये चीज़ भी है मैग्नीट्यूड ऑफ प्रॉब्लम कि जो एक्सपेक्ट करना डॉग्स के नंबर्स को कि वो रिड्यूस हो जाएगा ऑन their own अपने आप ही, और कैसे, स्टेरिलाइजेशन और वैक्सीनेशन से। ये एक्सपेक्ट करना का जो काम है ना, ये अपने आप में एक पाइप ड्रीम है, अपने आप में एक दिन दिहाड़े देखे जाने वाला सपना है, डे ड्रीम है। समझते हो ना, डे ड्रीम जो आप दिन में सपना देखते हो जो कभी पूरा ना हो पाए। आगे बात समझ में? तो ये है मैग्नीट्यूड का प्रॉब्लम। सिंपल सेंटेंस है, इंडिया की वर्ब है लैक्स, एक्सपेक्टिंग की वर्ब है इज़, वल्नरेबल की वर्ब है आर। चलिए और आगे बढ़े। यहाँ पे एक छोटा सा ग्रामर रूल है एक्सेस के ऊपर, ये मैं आपको करवाता हूँ अभी, अपने पूरा आर्टिकल अभी पूरा कर लेते हैं, अभी दो तीन सेंटेंस ही बचे हैं। कह रहा है India has committed to eliminate rabies by 2030 but without first framing the threat from stray dogs as a public health crisis, India's poorest will continue to see their rights to safe public spaces culled. कह रहा है इंडिया कमिट कर चुका है, इंडिया जो है वादा कर चुका है, और क्या करने का, एलिमिनेट करने का रेबीज़ को 2030 तक। रेबीज़ को एलिमिनेट करना मतलब आवारा कुत्तों को सड़क से हटा देना। कह रहा है इंडिया का कमिटमेंट तो यही है अपने आप से और दुनिया से कि 2030 तक एक भी आवारा कुत्ता सड़क पे नहीं होगा। कह रहा है लेकिन पहले बिना इस काम को किए, without first doing this thing, और क्या किस काम को किए, फ्रेम किए इस थ्रेट को स्ट्रे डॉग से, दिखाते हुए, बिना दिखाए इस थ्रेट को जो स्ट्रे डॉग से हमें मिलती है, और क्या दिखाते हुए, एक पब्लिक हेल्थ का क्राइसिस, एक लोगों की जान को खतरा। कह रहे इंडिया के जो पुअरेस्ट हैं, इंडिया के जो सबसे गरीब है ना, वो जारी रख, जारी रहेंगे, कंटिन्यू करेंगे देखते रहना अपने राइट को, अपने अधिकार को, और जो अधिकार है सेफ पब्लिक स्पेसेस का, बड़े ही महफूज तरीके से पब्लिक में रहने का, पब्लिक स्पेसेस में सेफ होने का। कह रहे वो देखेंगे अपने राइट को कर्ल्ड होता हुआ, कर्ल्ड का मतलब होता है कट, काट छाट होता हुआ, किसी चीज़ का रिजेक्ट होता हुआ, और कहाँ पे कर्ल्ड होता हुआ देखेंगे, at the altar of callous activism. Callous activism, indifferent activism, असंवेदनशील एक्टिविज्म की ऑल्टर पे, यानी कि वेदी पे। ये ऑल्टर क्या होता है, हवन कुंड बोलते हैं ना, अग्निकुंड, जहाँ पे ऐसा समझ गए, ऐसा प्लेटफॉर्म जहाँ पे या तो आग में आहुति दें अपने, या फिर किसी जानवर को सेक्रीफाइस करें। तो ये जो कैलस एक्टिविज्म हम बना के बैठे हैं ना, ऐसा एक्टिविज्म जो लोगों के लिए कोल्ड हार्टेड है, वो सिर्फ कुत्तों के लिए हम सोच रहे हैं, इंसानों का नहीं सोच रहे। इस एक्टिविज्म की वेदी पे, इस एक्टिविज्म के ऑल्टर पे हम देखेंगे कि पूरेस्ट के अधिकार जो हैं वो ख़त्म होते जाएंगे। इस पूरी गलत सी पॉलिसी के चक्कर में पूरेस्ट जो पीपल हैं वो सेफ अपने आप को फील नहीं कर पाएंगे पब्लिक स्पेसेस में। चलिए, ये थोड़ा सा लास्ट वाला है ना, पोएटिक तरीके से लिखा गया है, जैसे एक शायर लिखता है ना कवि, तो हो सकता है पढ़ने में दिक्कत आ रही हो, लेकिन ये फ्रेज बड़ा जो है कॉमन सा फ्रेज है, at the altar of something. चलिए, इंडिया की वर्ब है हैज़ कमिटेड टू, India's poorest की वर्ब है विल कंटिन्यू, है ना, इसको मार्क कर देता हूँ मैं ठीक से। इसकी वर्ब है विल कंटिन्यू, पूरेस्ट हो गया आपका सब्जेक्ट और विल कंटिन्यू हो जाएगी आपकी वर्ब। चलिए, अब लास्ट सेंटेंस में एक एरर है, अगर आपको मिलती है तो एक बार ढूंढ के बताओ, फिर वो एरर और पीछे वाला जो एक्सेस वाला कॉन्सेप्ट है दोनों आपको करवा देते हैं। लास्ट सेंटेंस में एरर मिल रही है क्या? अलग से लेना पड़ेगा आपको साइड में ये एरर दिखाने के लिए। ये वो सभी फ्रेजेज हैं जिनमें टू के बाद में वर्ब की आईएनजी फॉर्म या नाउन को लगाया जाता है। Oppose to, critical to, admit to, habitual to, hostile to, contribute to, याद है ना सारे फ्रेजेस।
बार बार बोलोगे, जितनी बार देखोगे दिमाग में बैठेंगे। कमिटेड टू इसी फ्रेज, इन्हीं, इन्हीं जो लिस्ट का पार्ट है, कमिटेड टू के बाद में या तो नाउन लगाओ या फिर वर्ब की आईएनजी फॉर्म लगाओ। अगर ऐसा है तो फिर यहाँ पे कमिटेड टू एलिमिनेट नहीं, कमिटेड टू एलिमिनेटिंग होना चाहिए। ठीक है, तो ये एरर है इसके लास्ट में। अपना एडिटर आज जो है इस लिस्ट को मिस कर गया। सभी एडिटर्स के पास ये लिस्ट होती है, आपको नहीं दिखा रहा हूँ मैं सिर्फ एसएससी बैंक वालों को। जो भी अच्छे राइटर्स होते हैं ऐसी लिस्ट वो बना के रखते हैं अपने नोट्स में, चेक करते हैं बार बार कि कहीं मैंने टू के बाद में वर्ब के आईएनजी फॉर्म लगाना भूल तो नहीं गया, है ना। धीरे धीरे आपके दिमाग में बैठ जाती है, आपको लिस्ट देखने की बार बार जरूरत नहीं पड़ती है। चलिए दूसरी जो गलती है, गलती तो क्या है, दूसरा जो कॉन्सेप्ट है वो है एक्सेस का। एक्सेस नाम का जो वर्ड है इसके बाद में कभी कभी आप टू देखते हैं और कभी कभी टू नहीं देखते हैं। एक्सेस टू ट्रीटमेंट या एक्सेस ट्रीटमेंट बिना टू के, दोनों में से कौन सा सही होता है बता पाओगे? चलो दोनों ही सही हैं, दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, ये पता लगेगा आपको इस कॉन्सेप्ट से। देखो कॉन्सेप्ट ये है कि कभी-कभी इंग्लिश में कुछ वर्ड्स ऐसे मिलेंगे जो वर्ब और नाउन फॉर्म में चेंज नहीं होते हैं। वर्ब फॉर्म में भी एक्सेस, नाउन फॉर्म में भी एक्सेस, वर्ब फॉर्म में भी अटैक, नाउन फॉर्म में भी अटैक। अटैक करना जो वर्ब है वो भी अटैक है और हमला जो है अटैक नाउन वो भी अटैक है। तो इन वर्ड्स की खासियत ये है, नाउन फॉर्म में तो अपना प्रेपोजिशन लेके चल रहे हैं, लेकिन वर्ब फॉर्म में इनके बाद में कोई प्रेपोजिशन नहीं है। और अगर नौसिखिया आदमी देखता है तो वो ये देखता है कभी कभी अटैक के बाद में ऑन लगा हुआ है और कभी कभी नहीं लगा हुआ, और वो कंफ्यूज हो जाता है। तो आपको क्या करना है, इन वर्ड्स की लिस्ट बनानी है जो मैंने आपके सामने ऑलरेडी रख दी है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, और इनकी नाउन फॉर्म में इनके बाद में रखा हुआ प्रेपोजिशन आपको ध्यान में रखना है। वर्ब फॉर्म में जब भी ये दिखें इनके बाद में कोई प्रेपोजिशन नहीं लगाना। सेंटेंस में आपको चेक करना आना चाहिए ये नाउन है या वर्ब है। तो स्ट्रेस नाउन फॉर्म में ऑन लेगा, वर्ब फॉर्म में नो प्रेपोजिशन। वैसे ही अटैक ऑन लेगा, ऑर्डर फॉर लेगा, डिमांड फॉर लेगा, है ना। एक्सेस जो है नाउन फॉर्म में अपने बाद में टू लेगा। एक्सेस का मतलब होता है उपलब्धता, एक्सेस वर्ब इसका मतलब होता है उपलब्ध, उपलब्धता पाना, पहुंच पाना। यहाँ पे आप नो प्रेपोजिशन, इसके बाद में कुछ भी नहीं। अब इसको कुछ सेंटेंसेस के जरिए देखेंगे तभी दिमाग में बैठ पाएगा ये। Only the manager can access to this door and only the manager has access to this door. दोनों जगह एक्सेस के बाद में टू लगा हुआ है, लेकिन एक जगह गलत है और एक जगह सही है। पहले देखो एक्सेस क्या काम कर रहा है दोनों सेंटेंसेस में। यहाँ पे कैन हेल्पिंग वर्ब है, एक्सेस मेन वर्ब है, तो एक्सेस यहाँ पे बन गया वर्ब, और यहाँ पे हैज़ मेन वर्ब है, इसके बाद में वी थ्री नहीं लगी हुई, इसके बाद में एक्सेस नाम का नाउन लगा हुआ है, तो यहाँ पे एक्सेस है नाउन। नाउन फॉर्म में इसके बाद में टू सही होता है, वर्ब फॉर्म में गलत होता है, तो इस टू को आपको निकालना पड़ेगा। वैसे ही a panel of experts will discuss on about the issue in a live session on the channel. एक पैनल ऑफ एक्सपर्ट जो है वो डिस्कस करेगा इस इशू को एक लाइव सेशन में चैनल के ऊपर, है ना।
यहाँ पे डिस्कस जो है एक वर्ब है, वर्ब फॉर्म में डिस्कस के बाद में कोई प्रेपोजिशन नहीं आती। डिस्कस ऑन या डिस्कस अबाउट जो लिख रहे हैं that is wrong, वो गलत है। लेकिन दूसरे में देखो, a news channel will hold will hold a live discussion on या अबाउट द इशू. एक न्यूज़ चैनल जो है होल्ड करेगा। अब देखो यहाँ वर्ब आ चुकी है will hold, verb का ऑब्जेक्ट है लाइव डिस्कशन, वर्ब से व्हाट का रिप्लाई कर रहा है, तो ये एक नाउन है। नाउन फॉर्म में डिस्कशन अपने बाद में ऑन या अबाउट ले सकता है, समझ रहे हो ना। तो ये गलत है डिस्कस के बाद में, डिस्कशन के बाद में ऑन अबाउट सही है। तो ध्यान रखना है, इंपैक्ट जो है वर्ब फॉर्म में इंपैक्ट के बाद ऑन गलत है, लेकिन नाउन फॉर्म में इंपैक्ट के बाद में ऑन आता है। बस यही कॉन्सेप्ट आज का। यहाँ पे एक्सेस टू एक्सेस एक सेमी वर्ब है, एक इन्फिनेटिव है, इसलिए इसके बाद में टू को नहीं लगाया गया। अगर एक्सेस नाउन होता तो फिर यहाँ पे टू भी लगा होता। चलिए रैप अप करेंगे सेशन को। अच्छा आर्टिकल था आज का। ऐसे आर्टिकल मैं मार्क करके रख लेता हूँ साइड में, जब किसी दिन अच्छे एडिटोरियल्स ना पब्लिश होते हैं हिंदू में तो उस दिन इन आर्टिकल्स को हम टेकअप करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देख लो अपना फटाफट से, इनमें से कौन सा मेजर, कौन सा कदम एम्प्लॉय किया जा सकता है, यूज़ किया जा सकता है इस पैसेज को देख करके इस समस्या को टैकल करने के लिए कि डॉग बाइटिंग जो मैनस है भारत की स्ट्रीट्स पे। तो कौन सा कदम आपको लगता है कि उठाया जाना चाहिए आर्टिकल को पढ़ने के बाद में, जिससे कुत्तों की तादाद पर और कुत्तों के इंसानों को काटने की मैनस पे आप कंट्रोल कर पाएंगे? आप जो है स्ट्रे डॉग्स को अडॉप्ट करें, आप उनको अब जो है पालतू बना के घर ले आएँ, या फिर जो कुत्तों को रेबीज है उनको मार दें, यूथनाइज कर दें, या फिर डॉग्स जो कि आदमी को काटते हैं उनको आप सरकारी फैसिलिटी में, सरकारी जो है समझ गए ना, कुत्तों को रखने वाली जगहों पे पहुंचा दें, और या फिर आप सिर्फ गली में लीस्ट डॉग्स को ही, ऐसे डॉग्स जो किसी के पालतू हैं, जो लीस्ट हैं, जिनके गले में पट्टा है, उन्हें कोई परमिट करें। तो चारों में से आपको क्या लगता है इस आर्टिकल में क्या सजेस्ट किया गया, कौन सा मेजर इंडिया को अपनाना चाहिए? थोड़ा गहरा क्वेश्चन है, अच्छा एडवांस क्वेश्चन है, कोशिश करोगे तभी आंसर निकलेगा इसका। एक बार अपना दिमाग चलाओ। फर्स्ट कमेंट में आंसर डाल रहा हूँ। सेकंड में आपसे पूछा है जी, भारत की जो डॉग्स को लेकर के पॉलिसी है एनिमल बर्थ कंट्रोल, कह रहे हैं इसका फेलियर आपको कहाँ दिखता है इन चारों में से किस स्टेटमेंट में? पहला ये स्टेटमेंट कि ये जो रूल्स हैं ये स्ट्रे डॉग्स के इनऑथेंटिक डेटा पे बेस्ड हैं, या फिर ये जो रूल्स हैं स्ट्रे डॉग्स की संख्या को ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ा चढ़ा के बताते हैं, ओवर एस्टिमेट करते हैं, या फिर ये जो रूल्स हैं ये बैंक ऑन करते हैं, आशा करते हैं कि वैक्सीनेशन और स्टेरिलाइजेशन से डॉग्स की संख्या अपने आप कम हो जाएगी, अपने आप, है ना, चमत्कार के साथ। और या फिर ये रूल्स जो हैं नाकामयाब रहते हैं रिकॉग्नाइज करने में गली के कुत्तों के अधिकारों को, स्ट्रे डॉग्स के राइट्स को। तो क्या लगता है चारों में से किस स्टेटमेंट में हमारी करंट पॉलिसी की गलती आपको दिखाई दे रही है? अच्छा क्वेश्चन है अगेन, जिसने आर्टिकल अच्छे से पढ़ा है, देखो अटेम्प्ट करो, फर्स्ट कमेंट में आंसर डाल दिया है। थर्ड में आपसे पूछा है एनकम्बर्ड वर्ड का सिनोनिम क्या होता है, तो वर्ड ऑलरेडी आप देख चुके हैं, एनकम्बर, एनकम्बर्ड और एनकम्बरेंस, है ना, वर्ब, नाउन और जो है एडजेक्टिव। चौथे में आपसे पूछा है हॉब्सन चॉइस, इस ईडियम का क्या मीनिंग है, अगेन ये ईडियम हो चुकी है। पांचवें में दो एरर्स हैं, एरर्स कहाँ मिलेंगी, चलो मैं थोड़ा सा आपको हिंट दे रहा हूँ। एक तो इस पार्ट में और दूसरी आपको मिल सकती है इस पार्ट में, ठीक है, इस पार्ट में। सातवें में आपको सेंटेंस इंप्रूव करना है। अ, चलो अब इसमें बताऊंगा तो फिर देखते ही आप कर दोगे, इसलिए खुद से इंप्रूव करो। जहां आपको इंप्रूवमेंट का मिल रहा है ना, तो वहां पे देखो क्या आप उसको इंप्रूव कर सकते हो या नहीं कर सकते हो। आंसर फर्स्ट कमेंट में डाल दिए हैं, जाके चेक कर लेना। कोई भी क्वेरी हो कमेंट्स में लिख सकते हैं। मुलाकात लेंगे आपसे नेक्स्ट सेशन में कल। Until then signing out.
Courses available हैं ऐप पे, जाके फ़ायदा ले सकते हो। टाइम रहते ही कोर्सेज का फ़ायदा लेना है, ऐसा ना हो लास्ट मोमेंट पे आकर के आप मैसेज करें सर पंद्रह दिन रह गए, एक महीना रह गया। अभी जब वक्त है पढ़ने का तो पढ़ाई पे पूरा ध्यान दो। कंटेंट सारा अवेलेबल है एप्लीकेशन पे, राइटिंग का, एसएससी का और बैंकिंग का। ऐप को जाओ, कमेंट सेक्शन से डाउनलोड करो, फर्स्ट कमेंट से लिंक रखा है। कोई भी क्वेरी हो, ये नंबर है व्हाट्सअप का, टीम से आप मैसेज करके बात कर सकते हैं।